कॉमिक पैसा कमाता है जब उसके खुद के सोलो शोज होते हैं।
हम्म उसकी टिकट भी महंगी होती है हज़ार रुपए की आठ सौ रुपए की।
हाँ पाँच सौ हज़ार डिपेंडिंग ऑन क्या लेवल पे आप हो और कितनी डिमांड है आपकी। और वहाँ पे आप पैसे कमाते हो कॉलेज शोज में पैसा कमाते हो आप ब्रांड्स में पैसा कमाते हो Corporate Shows में पैसा कमाते हो।
हम्म। कॉर्पोरेट में बहुत कमाते हो गया।
कॉर्पोरेट में बहुत पैसे कमाते हो आप बहुत आराम से।
हम्म कॉर्पोरेट किसी भी चीज़ पर हंस जाते हैं।
किसी भी चीज़ पे नहीं नहीं भाई अरे भाई मौत जिस चीज़ पे बॉस हंस रहा उस पर हँसते हैं साले।
हंस जाते हैं। हैं?
हाँ मतलब कई जगह पे ऐसा होता है कि चाटुकारिता तो हर जगह ज़िंदा है ना कि हमारे बॉस को मज़ा आ गया इसमें तो।
हाँ हाँ। वाह बॉस वो हो बॉस हम आपके चेले हैं।
अरे मैं पता है एक एक जगह पे गया मैं शो करने के लिए कंपनी का नाम नहीं लेते हैं क्योंकि उन्होंने दो बार बुला लिया शायद तीसरी बार बुलाया।
हाँ।
<laughs> तो ना उसने मैं फ़र्स्ट टाइम में गया और मैंने कुछ कुछ जोक्स करे फिर नेक्स्ट टाइम उसने मेरे को बोला ब्रीफ करते वक्त कि ना बहुत अच्छा था लास्ट टाइम इस बार ना आपको ना अप्रेजल्स के बारे में बात नहीं करनी है कुछ क्योंकि न्यू है उनके।
हाँ। ओ ओ।
तो अब मेरे को मेरे को कुछ बात नहीं करनी उसके बारे में ठीक है। और कहते हैं वो वो आएगा ओनर आएगा उसको रोस्ट करना उसकी वाइफ को रोस्ट करना इसको रोस्ट करना उसको रोस्ट करना। और पूरा मेरे को डॉक दिया कि इनकी डिटेल्स मैंने कहा ठीक है। और जस्ट जाने से पहले बाहर आया इसमें ना मुझे मत करना। <laughs> वो एच था। और मेरे साथ में ऐसा होता है कि मेरे को मना करते हैं ना जो चीज़ करने के लिए मेरे को बहुत ज़्यादा वो होता है कि मेरे को वही करना है। तो मैंने फिर किसी को रोस्ट नहीं करा उसके अलावा। For good forty minutes I only roasted him nothing else and told everybody कि इसने मना किया था कि मुझे मत करना और ये किसी का सगा नहीं है।
एचआर को तो वैसे भी लोग चाहते हैं कि साले को करो रोस्ट they हेट देम
हाँ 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 तो फिर मैं I use it to my advantage
फिर एचआर नहीं बोला अगली बार नहीं बुलाएँगे।
मैं करते भाग गया। <laughs> मत बुला यार दो बार तो कर लिया मैंने।
अच्छा यार। बट ऐसे कॉर्पोरेट्स को क्या वो रहता है कि हमारी एम्प्लॉय वर्कफोर्स कम हो रही है खुश नहीं है इसलिए हंसाते हैं उनको? क्योंकि आपके ये प्रैक्टिस शोज़ के अंदर भी आधे से ज़्यादा कॉर्पोरेट्स आए हुए थे।
हाँ। हाँ। अरे मैं तो अभी पिछले किसी कॉर्पोरेट शो में मैंने पूछा कि कोई ओकेजन है जिसकी वजह से हमारे कहते पैसे बच गए हैं। उनके <laughs> पैसे अलॉटेड होते हैं ना कि हमें अपनी जनता पैसे उसके लिए बुला लेते हैं।
हम्म
वो लोग वो लोग अपनी जनता के लिए केयर वेयर नहीं करते हैं।
हाँ।
उनको बस क्रिएटिव तरीके ढूँढने होते हैं उस पैसे को खर्च करने के। तो या तो मो, कोई मोटिवेशनल स्पीकर बुला लेंगे which is boring which is very boring मैंने देखा हुआ एक सेशन भाई कभी करा?
Okay which is boring हाँ। लैंडमार्क फोरम
नहीं नहीं मैं नाम नहीं ले रहा हूँ किसी का।
हाँ नहीं मैंने नहीं देखा।
मैंने एक मोट, मैं मोटिवेशनल स्पीकर की बात कर रहा हूँ मैं।
हाँ।
हमने साथ में एक गिग किया था और मतलब मैं, पहले मेरा शो हुआ इतना अच्छा शो हुआ बहुत मज़ा आया बिल्कुल ऋषिकेश में गंगा जी के साइड में शो हो रहा मज़ा आ गया। और उसके बाद गया वो और उसने जो एस्थेसी कराई है वहाँ पे भाई ऑलरेडी सक्सेसफुल लोगों को बता रहा है कैसे होना है। बहुत ही खराब था वो।
I think वो मोटिवेशन ना तभी चलता है जब आप एक क्लास ऊपर होते हो। आप अगर एक या दो क्लास ऊपर होते हो तो आप जो इंसान दस हज़ार पंद्रह हज़ार बीस हज़ार की नौकरी पे और आपने दो लाख रुपए पर मंथ कमा लिया आपकी कोट एंड कोट हैसियत अनलॉक हो जाती है मोटिवेट करने की कि तुम मेरे जैसा कैसे बन सकते हो।
हाँ फॉर श्योर यस और यार जॉब से ब्रेक के लिए मुझे मोटिवेशन क्यों दे रहा है?
उस टाइम कुछ भी कर भाई, यहाँ पे नचा दे किसी दो चार लोगों को, कुछ भी कर, थोड़ा सा कुछ भी करो। मोटिवेशन क्या चल रही है वो ऑफ़िस के बीच में? तुम तुम लोग कम टारगेट देते हो क्या?
हम्म।
बहुत ही खराब होता है। ज़्यादातर कॉमेडी शोज़ से पहले जस्ट पहले उनकी टारगेट्स वाली मीट हुई होती है।
मुझे लगता है in fact comedians are the antithesis of motivation क्योंकि क्योंकि कॉमेडी ना आपको अपने रिप्रेस्ड डार्क पार्ट्स अपने अंदर का एक लूजर इंस्टिंक्ट भी होता है जिसको लोग हमेशा दबाते हैं।
हंड्रेड परसेंट यस
और जो अपने रूम में पॉजिटिव पोस्टर लगा के रखते हैं कि बहनचोद काला ख्याल ना आ जाए किसी तरह से, क्योंकि उसको एंटरटेन कर लिया तो मेरे में कमी है।
हाँ हाँ। Yes
Comedy makes you okay with that in a way that only movies can और only music can any amount of speech giving any amount of enlightenment quote and quote मतलब औरों की बात नहीं कर रहा नेगेटिव इमोशंस को इतना रिप्रेस करते हैं, इतना रिप्रेस करते हैं।
yes hmm हम्म बहुत ज़्यादा भाई।
कॉमेडी मेरे को लगता है टोटली जब कॉमेडियन एक ऐसी मज़ाक करता है कि मैं नाक में उंगली तक अंदर तक उंगली देता हूँ तो मैं कहीं ना कहीं रिलीव होता है कि बहन चलो कोई और भी है है ना, जो समझता है इस बात को।
हाँ। कोई और भी है हाँ। भाई लोग एड्रेस करने को तैयार नहीं है कि लाइफ में चल क्या रहा है। लोग एड्रेस करने को तैयार नहीं है तो एक बंदा आके हमारे बिहाफ पे एड्रेस करता है, हमें सिर्फ़ हाँ हाँ करना, ये नहीं बोलना मैंने किया है।
हाँ हाँ।
<laughs> तो वो इतना बढ़िया रिलीफ है ना कि चलो, ये हो रहा है भाई।
भाई मतलब मेरे को तो बहुत अच्छा लगता है जब बंदे ना वाकई में ऐसी बात बोलते हैं कि भाई इसने क्या बोल दिया, ठीक है?
हाँ हाँ।
और अंदर से तुम बोल रहे हो तो इसने सही बोला कि भाई आई फकिंग लव इट मतलब बहुत बढ़िया है।
हाँ।
एक, एक बंदे ने बोला एक बंदे <laughs> एक बंदे ने बोला कि छः महीने तक बंदी से सारी बातें सुनता रहा कि इस बहाने चूत तो मिल जाएगी। <laughs> मतलब you know it's it sounds it sounds offensive क्योंकि मैं किसी रूम में नहीं हूँ और मैं कॉमेडी में नहीं हूँ बट जिस कॉन्टेक्स्ट में उसने बोला था ना भाई बंदे ना बंदियों के साथ बैठे हुए थे भाई मुँह मुँह के अंदर ना उंगली बता दबा दबा के हंसने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि इतनी रियल बात है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल भाई बिल्कुल भाई।
उसने लिटरली वो बात बोल दी कि बंदे वहाँ पे आए हुए हैं फ्रेंड जोन होके कि भाई चलता रहेगा चलता रहेगा एक दिन तो ऐसा होगा कि उसके बॉयफ्रेंड का नंबर कम होगा मेरा जाएगा।
हाँ हाँ। हाँ।
उसने वही बात बोल दी ब्रूटली कि मैं तो यही करता हूँ।
यस यस यही करता हूँ। और इसके अंदर जो लोग नहीं हंस रहे हैं ना वो अपने आप को रोक प्रिटेंड कर रहे होते हैं कि हमने हमारे दिमाग में तो ऐसा विचार आता ही नहीं है।
<laughs>
ऐसे विचार क्यों आएगा हमारे दिमाग में?